इंसान पैदाइश से लेकर जैसे जैसे आगे वो बढ़ता जाता है, उम्र के हर हिस्से में एक ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसीजर से गुज़र रहा होता है, जिसको कि शायद हम बाकायदा तौर पे तो उस तरह से कॉन्शियसली हम उसे नोट नहीं कर रहे होते, लेकिन आ, हमारे अनकॉन्शियसली वो सारी की सारी ट्रांसफॉर्मेशनल एक्टिविटीज़ हमारी पर्सनैलिटी के अंदर, सोच के अंदर, हमारे फिज़िकली जो दुनिया है हमारी अपनी फ़िज़ीक में, वो सारी की सारी ऐसी चेंजेस रूनुमा हो रही होती हैं क्योंकि एक सांचे से दूसरे सांचे में ढलने में मददगार भी हो रही होती हैं, उनको इनिशिएट भी करती हैं, इग्नाइट भी करती हैं और इस सारे प्रोसीजर को लेकर आगे भी चलती हैं। सो, इसी तरह की जो ये प्रोसीजर है, जो ये रूनुमा होता है तब्दीलियों का, इसको जो रिसर्च में जिस नाम से जाना जाता है और जो लर्निंग के फेज़ में समझा जाता है, उसको ट्रांसफॉर्मेशनल लर्निंग का नाम दिया जाता है। इसके अगर हम सारे लैंडस्केप को समझने की कोशिश करें या इसकी पिक्चर को समझने की कोशिश करें, इसका एक खाका बनाने की कोशिश आ, को समझें, तो हमें लगता है कि ये एक ऑन गोइंग साइकिल है, एक ऑन गोइंग एक्टिविटी है जिसमें कि हम इस ट्रांसफॉर्मेशनल प्रोसीजर में आ, शामिल होते हैं। लेकिन ये किस वक्त उम्र के किस हिस्से पे बहुत ज़्यादा ये तेज़ी से ये साइकिल रूनुमा हो रहा होता है और किस में ग्रेजुअली ये स्लो हो रहा होता है, कहाँ पे हम खुद ट्रांसफॉर्म हो रहे होते हैं और कहाँ पे हम खुद किसी और को ट्रांसफॉर्मे ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसीजर में हम खुद उसको मुब्तला कर रहे होते हैं, कैसे हमारे रोल्स और पोजीशंस चेंज होते हैं और किस तरह से लर्निंग का ये साइकिल चलता रहता है। ये एक इंटरेस्टिंग डिबेट है और एक इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन का पीस है जो कि रिसर्च में मौजूद है। चाइल्डहुड में ये कहा जाता है कि जब बच्चा हम बचपन के जो फेजेस हैं और जो चंद उसके अरसा है, जो साल हैं, उसमें कोई भी बच्चा जो सीखता है उसकी जो लर्निंग है, it is said कि in childhood learning is formative, derived from formal sources of authority and socialization. उसमें बच्चे का एज ट्रांसफॉर्म करना किसी दूसरे को वो इतना एक्टिव है या नहीं है, लेकिन बच्चा खुद बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसीजर में होता है। उसको जो भी इंफॉर्मेशन हम दे रहे हैं उससे उसकी सर्टन तरह की पर्सनैलिटी की फॉर्मेशन होती है। और हमें ये मालूम है कि इंसानी ज़हन की जो एक नशो-नुमा है उसका साइज़ तो छः साल के अरसे तक 90 परसेंट कंप्लीट हो जाता है, लेकिन जो उसके ऊपर जो आपकी सोच का कॉग्निशन की जो सलाहियतें हैं, जो आपकी साइकोलॉजिकल दूसरी सलाहियतें हैं, गुस्सा समझने की, कंट्रोल करने की, डिफरेंट एनवायरनमेंट्स में कैसे बिहेव करना है उसको, आपके फ़ैसला करने की, प्रायोरिटी सेटिंग, प्रेफरेंसेस, वो सारी आपके डिफरेंट अदवार में होती चली जाती हैं।
और उसका साइकिल तकरीबन 25 साल की उम्र तक जाके मुकम्मल होता है। लेकिन जो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बच्चे की जो फ़िज़िकल वर्ल्ड है और जो उसकी एक इब्तदाई जो सोच का हिस्सा है, उसके ऊपर जो गहरे नकूश छोड़े जाते हैं, वो तकरीबन पियाजे की तहकीक के मुताबिक और जो जितनी भी हमें इब्तदाई तौर पे कंस्ट्रक्टिविज़म में पियाजे की और वाइगॉस्की का वर्क नज़र आता है, उसमें वो चंद शुरू के अदवार में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हमें नज़र आ रहा है। तो इसमें जो टीचर्स का रोल है, जो एडल्ट्स का रोल रोल है, वो बहुत अहम है इस ट्रांसफॉर्मेशन में। बहुत केयर की ज़रूरत है कि उस वक्त आप अपने रोल के मुतल्लिक बहुत क्लैरिटी के साथ बच्चे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। एडल्टहुड में learning is transformative as adults are more capable of seeing distortions in their own belief, feeling uh, and attitudes. अब एडल्टहुड में क्या होता है कि कोई और आपको आकर बताए या ना बताए, आपके खुद ही जहन में, because remember कि 25 साल की उम्र तक आपका जहन मुकम्मल तौर पे नशो नुमा के उस प्रोसीजर से नशो नुमा के गुजर चुका होता है कि जिसमें कि आपने सोचने, समझने, priority setting, decision taking and making and अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, दूसरों के इमोशंस के मुताबिक बिहेव करना, सिचुएशंस को लीड करना, टीम वर्क करना, वो सब सलाहियतें उसमें मुकम्मल तौर पे एक नॉर्मल इंसान में आ जाती हैं तकरीबन 25 साल की उम्र में। तो उसके बाद से आप में वो सलाहियतें भी उजागर हो जाती हैं जिससे आप दूसरों की लाइफ को भी ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आप अपनी लर्निंग के प्रोसीजर को आप ट्रांसफॉर्मेशनल थ्योरी के तहत आप देखने लगते हैं, अपने बिलीफ सिस्टम को क्वेश्चन करते हैं, अपने एटीट्यूड को क्वेश्चन करते हैं, तो सेल्फ रिफ्लेक्शन का प्रोसीजर वहाँ पे बहुत अच्छा हो जाता है। अगर आप हायर लेवल की स्टडीज़ पे नज़र डालें तो आपने देखा है कि फॉर एग्जांपल डॉक्टरल लेवल की जो स्टडीज़ हैं, पीएचडी है या एडडी है या कोई भी और डिग्री है जो कि डॉक्टरल लेवल पे जाती है, उसमें आप इसीलिए एक सर्टन मैच्योरिटी एक्सपेक्टेड होती है और रिक्वायर्ड होती है और एडवाइज्ड भी होती है कि आप एक ऐसे लेवल पे चले जाएं कि आप खुद अपनी लर्निंग को एक ट्रांसफॉर्मेशनल प्रोसीजर में से लेकर गुजरने के काबिल हो जाएं। इसमें जो अहम काम है जिस जो इस डिबेट को लेकर जिन्होंने मंज़र आम पर लेकर आया और जिसके बाद और भी बहुत से उनके हम असर रुफ़का और स्कॉलर्स शामिल हुए, वो मेज़रो का है। मेज़रो ने 1991 में एक आर्टिकल लिखा और एक उनकी रिसर्च हमारे सामने आई जिसमें उन्होंने कहा कि we individually assimilate the culture of which we are a part, कि हर एक हम में से अगरचे हम एक सोसाइटी में रहते हैं, man is known as a social animal, लेकिन हम उस सोसाइटी को इंटरप्रेट इंडिविजुअली कर रहे होते हैं। तो उस कल्चर को हम एज इंडिविजुअल समझते हैं, उसको लेकर आगे चलते हैं और उसे इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं।
और बचपन में हमारे आ, वो सारा जो प्रोसीजर है कल्चर को इंटरप्रेट करने का वो क्वाइट अनक्रिटिकल होता है। वो एक वन वे ट्रैफिक की तरह से हमें एक रिसिपिएंट के तौर पे इंफॉर्मेशन ले रहे होते हैं और उसको रिसीव करके समझ रहे होते हैं। लेकिन जो जो हम बढ़ते हैं, अपनी उम्र में आगे जाते हैं, तो हम we have many intentionally and unintentionally learned theories about the world, some of which may no longer be serving us well. So we start reflecting on those and we undergo a procedure called transformational learning procedure.